ओके, हेलो एवरीवन। और जैसा कि मैंने पहले आपको पहले वाले वीडियो में हमने बात करा था कि किस तरीके से याद किया जाए, किस तरीके से visualization किया जाए, उसी के बारे में मैं ये अभी इसको और एक्सटेंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो हमने पहले समझा कि किसी भी स्टडी, जब भी हम कोई स्टडी कर रहे होते हैं तो उसमें सबसे जो मेन पार्ट होता है that is nothing but our visualization. तो होता क्या है, जब भी हम लोग स्टडी कर रहे होते हैं तो उस समय डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से हम स्टडी कर रहे होते हैं, बुक से, यूट्यूब वीडियो से। तो ब्रेन के लेवल पे उस समय एक्चुअल में हमारे दिमाग में एक पिक्चर बन रहा होता है। तो फॉर एग्जांपल, जब भी हम स्टडी कर रहे होते हैं उस समय हमारे दिमाग में एक पिक्चर एक पिक्चर जो है वो बन रहा होता है और वो एक्चुअल में बेसिक visualization होता है। तो आप लोगों ने देखा होगा, कोई भी जब टीचर पढ़ाता है तो वो हमसे यही पूछता है कि is that picture clear और नॉट। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमारे दिमाग में कोई पिक्चर एक्चुअल में अगर एग्जिस्ट करता है और उससे हमें क्लैरिटी मिलती है तो उस कॉन्सेप्ट को, उस सब्जेक्ट को हम अच्छे तरीके से समझ पाते हैं। होता क्या है, जब भी हम स्टडी कर रहे होते हैं उस समय हमारे दिमाग में, हमारा दिमाग ट्राई करता है छोटे-छोटे इमेजेस, छोटे-छोटे पिक्चर बनाने के लिए, उसी को हम बोलते हैं visualization. तो जब भी हम पढ़ाई कर रहे होते हैं तो हमारा दिमाग फर्स्ट स्टेप में, जो स्टेप वन में जो काम करता है वो उसमें एक बेसिक visualization करता है। और ये एक्चुअल में टूटी फूटी पिक्चर होती है जिसमें ना तो कोई विविड, ना तो कोई कलर, ना तो कोई फनी स्टोरी इंक्लूड होता है। Some sort of only basic picture, only basic visualization. लेकिन मैक्सिमम लोग इसी को सिर्फ फॉलो करते हैं, राइट। और इस तरीके से वो किसी कॉन्सेप्ट को नहीं समझ पाते। हमेशा आप याद रखो, अगर आप स्टूडेंट हो तो कॉन्सेप्ट अगर आपको किसी भी चीज़ का समझना है तो ऑलवेज रिमेंबर दैट आपको, आपको जो विजुअलाइजेशन पार्ट होना चाहिए, आपके पास में visualization पार्ट जो होना चाहिए वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। यानी कि visualization जो पार्ट है, जो visualization पार्ट है वो एक्चुअल में डायरेक्टली लिंक है वो आपके अंडरस्टैंडिंग से, राइट राइट। तो इसका मतलब कि कोई भी अगर हम स्टडी कर रहे हैं, visualization अगर हम उस स्टडी में कर रहे हैं, हम पिक्चर बना रहे हैं, हम स्टोरी बना रहे हैं, तो हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो ऑटोमेटिक जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। और यही visualization रिस्पॉन्सिबल होता है हमारी फोकस को भी इंक्रीज़ करने के लिए, राइट। अब बात करते हैं कि फोकस क्या है, तो उस पर मैं जाऊंगा, मैं इस पॉइंट को ऐसे इंक्लूड कर लें, इसके, इसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे।
तो हमने जैसे बताया कि कोई भी जब हम कभी भी स्टडी कर रहे होते हैं तो हम उस समय एक्चुअल में विजुअलाइजेशन कर रहे होते हैं और उस समय हम छोटे छोटे पिक्चर हम बना रहे होते हैं। और मैक्सिमम लोग जो फॉलो करते हैं वो बेसिक विजुअलाइजेशन करते हैं। लेकिन जब हम बेसिक विजुअलाइजेशन कर रहे होते हैं तो ये रिस्पॉन्सिबल होता है आपके शॉर्ट टर्म मेमोरी के लिए। दैट मीन्स हमें वो कोई मेथड, हमें वो एक टेक्निक ईजाद करना पड़ेगा जिसको हम विजुअलाइजेशन करके लॉन्ग टर्म में उससे कन्वर्ट कर सकें। बिकॉज अल्टीमेटली जितने भी आप सक्सेस लोगों को आप देखोगे, चाहे वो रामानुजन हो, अल्बर्ट आइंस्टीन हो, वो ब्रेन के लेवल पे उनकी जो visualization power थी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। इसी के हिसाब से वो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन को अपने दिमाग में लॉन्ग टर्म मेमोरी में रख पाते थे एंड एज वेल एज अपने दिमाग में ही बहुत सारी मैथ के जटिल प्रक्रियाओं से वो सॉल्व भी उसमें कर लिया करते थे अपने दिमाग के अंदर ही। ठीक है, तो फोकस के बारे में हम बात करते हैं, उसके पहले हम अब देख लेते हैं कि what are the like visualization. तो जैसे कि मैंने बताया कि जब हम विजुअलाइजेशन जब हम विजुअलाइजेशन कर रहे होते हैं तो उस समय हम एक हमारे दिमाग के अंदर हमारा दिमाग जो है वो बेसिक पिक्चर क्रिएट कर रहा होता है। तो ये हमारी ड्यूटी है। तो एक बात आपको एक और डिसीजन जो है वो यहाँ पे लेना पड़ेगा, ठीक है। और वो डिसीजन इस तरीके का है, कोई भी स्टडी आप कर रहे हो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सा इन्फॉर्मेशन जो है वो यूज़फुल है और कौन से इन्फॉर्मेशन को आप अपने लॉन्ग टर्म मेमोरी में रखना चाहते हो। होता क्या है, जब हम स्टडी कर रहे होते हैं तो बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो रिलेवेंट नहीं होती, तो उसको दरकिनार करके जो वैसी इन्फॉर्मेशन जो रिलेवेंट होती है उसको हम एक्चुअल में विविड विजुअलाइजेशन के प्रोसेस से होकर के गुजारते हैं। अब विविड विजुअलाइजेशन प्रोसेस क्या है, तो इसको मैं इस तरीके से लिख दे रहा हूँ, like V V P, okay, vivid visualization process. यहाँ पे मैंने प्रोसेस भी लिख देता हूँ ऐसे, प्रोसेस, ठीक है। नाउ अब मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको स्क्रॉल ऊपर कर लेता हूँ। अब देखो विविड विविड visualization power में कहा क्या जाता है, तो विविड visualization power का जो सबसे जो पहला रूल है वो रूल ये बोलता है, जो भी आप स्टडी कर रहे हो, जो भी आप स्टडी कर रहे हो, कोशिश करो उसको तीन तरीके से करने के बारे में आपको सोचना चाहिए। पहला चीज़ है I am doing it. For example, अगर मैं सी प्रोग्रामिंग पढ़ रहा हूँ तो आपको आपको ऐसा विजुलाइज विजुलाइज करना है कि आपके पास में एक बहुत बड़ा क्लासरूम है, आप एक टीचर हो और टीचर जो है वो बोर्ड पर चौक से लिख रहा है, तो इसको बोलते हैं सेल्फ, यानी कि आप उस स्टोरी में अपने आप को सेल्फ जो है वो डाल दे रहे हो, स्टोरी, एक्शन एंड सेल्फ।
राइट। तो हमने क्या बोला कि जब भी आप स्टडी कर रहे हो कोशिश करो कि आप अपने आप को उस उसमें स्टोरी एक बनाओ, उस स्टोरी में कुछ आप एक्शन डालो और वो एक्शन जो है वो आपके द्वारा होना चाहिए। सो इसको हम लोग रूल दे देते हैं S A S, S A S, story action self. That means आप कोई एक स्टोरी बना रहे हो, दिमाग के अंदर विजुअलाइज कर रहे हो और वो एक्शन जो है वो एक्चुअल में आप कर रहे हो, राइट। तो इसको हम बोलते हैं कि first visualization technique. Second visualization technique क्या, क्या, किसको हम बोलते हैं? फॉर एग्जांपल कि अगर आप कोई चीज़, कोई टॉपिक पढ़ाई कर रहे हो, राइट, आप ऐसे अज्यूम करो, राइट, दैट इज मीन्स कि it is happening in front of me, right, it is happening in front of me. तो फॉर एग्जांपल उसमें फिर क्या हो जाएगा, जैसे कि आप कोई लेट सपोज आप हिस्ट्री पढ़ाई कर रहे हो, राइट, सब्जेक्ट आपकी जो है वो हिस्ट्री है, तो उसमें आपकी visualization power किस तरीके की होगी। आप ऐसे सोचो कि आपकी जो टेबल है वो टेबल जो है वो एक बहुत बड़ा वर्ल्ड है, उस वर्ल्ड के अंदर छोटे-छोटे हाउस बने हुए हैं, उस छोटे-छोटे हाउस के अंदर जो किंग हैं वो उसमें रहते हैं, राइट। और इस तरीके से आप visualization करने की कोशिश करो कि वो जो एक्शन हो रहा है वो एक्चुअल में आपके फ्रंट पर हो रहा है, यानी कि आपके सामने हो रहा है। तो इसको हम बोलते हैं step two, that is nothing but whatever you are studying, try to visualize, try to visualize in this way that those all the action actually happening in front of you. Okay, now at the last we have like third technique in the terms of visualization, and that is nothing better, it is happening upon me. Okay, it is happening upon me. So what is the meaning of that? So meaning of that, for example, like you can say that like global warming, right? Global warming, yeah global warming, right? तो ग्लोबल वार्मिंग में अगर आपको ये टॉपिक पढ़ना है तो आप किस तरीके से आप अज्यूम कर सकते हो, किस तरीके से विजुअलाइजेशन, visualization कर सकते हो। तो आपको सोचना है ऐसे कि मैं अपने घर में हूँ, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है और I am not able to, मैं अच्छे तरीके से काम नहीं कर पा रहा हूँ। वो इसलिए काम नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग का वहाँ पे इफेक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग के जब कॉन्सेप्ट आप पढ़ रहे हो, यानी कि वो सारे जो एक्शन है, जो सारे जो एक्शन है, जो आपका जो इन्वायरमेंट है, जो आपका इन्वायरमेंट है उसमें अपने आप को सेल्फ के ही ऊपर उन सारे एक्शनों का प्रभाव पड़ रहा है। तो इसको हम बोलते हैं like that is a third technique, right. So these are the three techniques in which you will have to follow if you want to master the visualization process, right. Now तो मैंने आप लोगों से बोला था कि हम लोग थोड़ा सा फोकस के भी बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है।
तो फोकस के बारे में क्या बात होती है? तो जब भी हम कोई मूवी देख रहे होते हैं, जब भी हम लोग कोई मूवी देख रहे होते हैं तो मूवी देखने के समय में हमारे दिमाग में, हमारे दिमाग को कोई भी information you can say that, या फिर हम डिस्ट्रैक्ट उस समय नहीं होते हैं। मूवी देखने के समय हम हमारे जो फोकस का जो लेवल होता है वो काफ़ी ज़्यादा आपका हाई होता है। लेकिन जब भी हम स्टडी करने बैठते हैं, जब भी हम स्टडी करने बैठते हैं, हम देखते हैं कि हमारा दिमाग जो है वो उसकी फोकस स्पैन धीरे धीरे घट जाती है। आखिर ऐसा होता क्यों है? तो सबसे पहले आपको ब्रेन के बारे में आपको समझना पड़ेगा कि ब्रेन आखिर किस तरीके से काम करता है। तो इसके बारे में मैं और डिटेल वीडियोस बनाऊंगा, लेकिन आप छोटे तौर पे आप इसको ऐसे समझने की कोशिश करो कि ब्रेन जो है, अगर ब्रेन के अंदर जो भी पिक्चर क्रिएट हो रहा है, अगर उस पिक्चर में उस पिक्चर में दिमाग का मन लग रहा है, अगर पिक्चर इंटरेस्टिंग है तो ऑटोमेटिक जो है वो फोकस आपकी इंक्रीज हो जाएगी। जब हम मूवी देख रहे होते हैं तो हमें फोकस की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि मूवी में आपके different different song, picture, right, hero heroine को इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है जो आपके ब्रेन को प्लीजेंट लगता है। जैसे ही ब्रेन को प्लीजेंट लगता है आपकी फोकस स्पैन हाई हो जाती है। And even at the end of the time and the end of the day you actually remember all the things, all the story, okay, whatever happen in this movie. So movie में हमने ये समझ लिया कि फोकस एक्चुअल में ईच एंड एवरी पर्सन के अंदर होता है, और ये पूरी जो फोकस का गेम है एक्चुअल में आपके ब्रेन लेवल पर होती है। और ब्रेन लेवल पर जब होती है तो दैट मीन्स वो पिक्चर के फॉर्म में होती है, वो इमेजेस के फॉर्म में होती है, and you can say that वो एक स्टोरी के फॉर्म में भी होती है। तो अब बात ये होता है कि जब भी हम पढ़ाई करने अब बैठते हैं, राइट, हम पढ़ाई करने बैठ गए, उस समय हमारा फोकस स्पैन धीरे धीरे कम हो जाता है या फिर होता ही नहीं है, या फिर हम इजीली जो है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, राइट। अब जब जब हम लोग पढ़ाई कर रहे होते हैं तो उस समय होता क्या है, तो इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है ना, इसको हमें समझना पड़ेगा थोड़ा सा, like books reading, right, yes. So जब भी हम पढ़ाई कर रहे होते हैं तो उस समय एक्चुअल में होता क्या है कि हमारा जो ब्रेन है, let's suppose this is a book, right, हमारा जो ब्रेन है, जब हम बुक पढ़ाई में रीडिंग कर रहे होते हैं तो रीडिंग के इस प्रोसेस में, रीडिंग के इस प्रोसेस में हमारे पास में कोई भी इमेजेस इनिशियली नहीं होता, कोई भी पिक्चर नहीं होता, कोई भी स्टोरी नहीं होता। इस तरीके से जो हमारा ब्रेन है, हमारे ब्रेन को सारे वर्क करने पड़ते हैं। पिक्चर भी बनाना है, इमेज भी बनाना है, स्टोरी भी बनाना है। जब हम इमेज, पिक्चर, स्टोरी बनाएंगे, विजुअलाइजेशन इंक्रीज होगी एंड तब हम जा कर के उस कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो जब भी हम रीडिंग कर रहे होते हैं तो उस समय हमारे पास ना तो इमेज होता है, ना तो पिक्चर और ना ही स्टोरी एंड ना ही एसोसिएशन। एसोसिएशन, ठीक है। अब एसोसिएशन क्या है इसके बारे में मैं इसको ऐसे गोल, sorry for that, let me actually do in this way, ठीक है। एसोसिएशन, या तो हमने बात करा कि जो रीडिंग होती है उस समय हमारे दिमाग में इमेजेस, पिक्चर एंड स्टोरी हमें खुद ही बनाना पड़ता है, तो इसलिए ब्रेन को ज़्यादा वर्क करना पड़ता है, इसलिए हम उसमें थक जाते हैं। और जब ब्रेन थकता है तो आपसे ये बोलता है कि चलो हम दूसरा कोई काम करते हैं, क्योंकि हमारे ब्रेन का जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क होता है दैट इज़ नथिंग बट आपकी सर्वाइवल, और आपको वो रिलैक्स मोड में रखे। तो जब भी हम ये इमेजेस एंड पिक्चर स्टोरी बनाना चालू करते हैं तो उस समय हमारा ब्रेन टायर्ड हो जाता है, जिससे कि हमारी फोकस स्पेन धीरे धीरे कम हो जाती है। और भी बहुत सारे कारण होते हैं फोकस के लिए जो हम बाद में डिस्कस करेंगे, राइट नाउ। अब, अब, अब हमने बात कर लिया ऐसो, लाइक फोकस के बारे में एंड बुक रीडिंग में। अब एक और पॉइंट यहाँ पे छूट रहा है, दैट इज़ नथिंग बट जब हम मूवी देख रहे होते हैं तो ऑलरेडी स्क्रीन पे हमें इमेजेस, पिक्चर, स्टोरी ऑलरेडी हमें दिखाई देते हैं, तो हमारे ब्रेन को उतना उस लेवल पर एफर्ट नहीं डालना पड़ता। और जब एफर्ट नहीं डालना पड़ता तो हमारा दिमाग उस, उस चीज़ को अच्छे तरीके से विजुअलाइज एंड उसे लॉन्ग टर्म मेमोरी में भी रख पाता है, ठीक है ना। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा अब आपके एसोसिएशन पर, राइट। अब एसोसिएशन मेथड जो है वो आपका क्या कहता है, ठीक है, let me do, yes. So association method क्या कहता है, तो जैसे कि हमने अभी सीखा कि कोई भी अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो अगर हम उसके तीन तरीके से अगर स्टडी करते हैं, दैट मीन्स वो मेरे सामने हो रहा है, मैं उसको कर रहा हूँ और वो एक्शन मेरे ही ऊपर हो रहा है, तो इस तरीके से हमारी retention power, memory and imagination अच्छे तरीके से होती है। अब एसोसिएशन टेक्निक आपका ये कहता है कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बोलूँ pink elephant, right, pink elephant, ठीक है, तो आपका दिमाग जो है, एक्चुअल में हमारा दिमाग एसोसिएशन एंड लिंक सिस्टम, <clears throat> हमारा दिमाग जो होता है वो एसोसिएशन एंड लिंक सिस्टम पर काम कर रहा होता है। तो जो भी हम स्टडी कर रहे होते हैं तो उस समय हमारा दिमाग link, association and pattern pattern जो है वो खोजता है। अगर मैं आपसे बोलूं पिंक एलिफेंट, तो आपके दिमाग में ऑब्वियसली है कि कुछ ना कुछ इमेज बना होगा। अब एलिफेंट जो है वो एक एनिमल से रिलेटेड है, तो अगर मैं बोलूं आपसे दस एलिमेंट के बारे में आप और सोचिए तो आप उसका नाम दे देंगे, ठीक है। अगर मैं बोलूं एक ऐसा एनिमल का एनिमल का नाम बताइए जो आपके घर में है, तो आप उसे आसानी तरीके से बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में chunk and organise, right, actual में आप अपने मेमोरी से उन दस एनिमल के नाम जब मुझे बता रहे हैं तो सारी चीज़ें आपके दिमाग से वो निकल रही हैं। क्यों? क्योंकि हमारा ब्रेन जो होता है वो चंकिंग के सिस्टम में इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है इन अ ऑर्गेनाइज्ड वे। अगर मैं एनिमल बोलूँ तो वो एनिमल का एक क्लास बना चुका है, राइट। फॉर एग्जांपल टेंथ का क्लास होता है, ठीक उसी तरीके से उसने एक एनिमल का क्लास बना के रखा है आपके दिमाग में और उसने सारे इन्फॉर्मेशन को उसमें रखा हुआ है, ठीक है। जैसे मैंने बोला दस एनिमल, तो ऑलरेडी वो सारी मेमोरी मेमोरी आपके दिमाग में इमेजेस के फॉर्म में स्टोर होती है, ठीक है, इमेजेस के फॉर्म में स्टोर होती है। उसके बाद में आपके जैसे हम जिफ, फॉर एग्जांपल जिफ, एक जिफ इमेजेस भी होता है, जिफ के फॉर्म में होता है, और वो इमेजेस जो होता है, जो इमेजेस होता है उसमें यू कैन से दैट हमारे पास में एक और चीज़ होती है, that is nothing but a sound, ठीक है। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं स्मेल, राइट, ठीक है। और उसके बाद में होता है बैड इम्पैक्ट और बैड इवेंट्स, ठीक है। नाउ तो हमने यहाँ पर क्या सीख लिया कि जो भी हमने जो भी हम स्टडी कर रहे होते हैं या फिर हमारा ब्रेन इस तरीके से काम करता है कि हमने अगर पिंक एलिफेंट किया तो वो एक्चुअल में उस इंफॉर्मेशन को चंक कर लिया एनिमल में, और एनिमल में ऑलरेडी हमारे दिमाग में वो एक क्लास बना हुआ है जिसमें ऑलरेडी हम जानते हैं कि इस तरीके से, बिकॉज हम बचपन से ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ों को देख रहे हैं, तो हमारा दिमाग जो है वो क्लासिफिकेशन में विश्वास करता है। इस तरीके से वो सारी इन्फॉर्मेशन, सारी मेमोरी को चंकिंग एंड ऑर्गेनाइज वे में रखता है। तो अब ऑलरेडी जो हमारे पास में चंकिंग एंड ऑर्गेनाइज वे में जो हमारे दिमाग में पहले से इमेज है, जब भी हम स्टडी कर रहे होते हैं तो सबसे पहले आपका जो दिमाग होता है वो आपके इस chunk and organise and memory वाले सिस्टम में, इस क्लास में जाकर देखता है कि ऑलरेडी हमारे अंदर इमेजेस है कि नहीं।
राइट। वो इस डेटाबेस में आता है, उस फोल्डर में आता है, उस क्लास में आता है आपका ब्रेन, और देखता है कि मान के चलिए कि आप कोई स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, तो स्टडी करते हैं आपको फॉर एग्जांपल मिल गया माइटोकॉन्ड्रिया, राइट। बायोलॉजी में एक माइटोकॉन्ड्रिया लाइक होता है, जब नाइन्थ क्लास में आई थिंक होता है माइटोकॉन्ड्रिया। अब वो करेगा क्या, आपको आपका जो दिमाग है उससे एसोसिएट करने के लिए, ठीक है, क्योंकि लिंक सिस्टम बनाना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लिंक सिस्टम जब बनाता है तो आपके वो फोल्डर को देखेगा जो आपके ऑलरेडी दिमाग में मेमोरी है, उसके एक इमेज को देखेगा, ठीक है, कि ये इमेज, ये जो वर्ड है, इसका मैं क्या मीनिंग दे सकता हूँ, ठीक है, वर्ड मीनिंग, ठीक है, मैं इस चीज़ का क्या मतलब और क्या मीनिंग दे सकता हूँ, इसके बारे में वो सोचना जो है वो चालू करता है। वो आपके एग्जिस्टिंग जो मेमोरी हो तो उसमें जाता है और एक पिक्चर जो है वो लेकर के आपके ब्रेन में आता है और बोलता है माइटोकॉन्ड्रिया का जो साउंड है वो मैं नहीं जानता हूँ कि इसका एग्जिस्टिंग क्या है, ठीक है, लेकिन इसको मेरे दिमाग में जो एक इमेजेस है, फॉर एग्जांपल लाइक माइक्रोसॉफ्ट, तो Microsoft and micros micro mitochondria, okay, so mitochondria, okay, या सो इस तरीके से कुछ जो है वो एसोसिएट करना चालू कर देता है। दैट मीन्स एक नए इमेज को एक पुराने इमेज से आपका ब्रेन जो है, आपका ब्रेन जो है वो एक्चुअल में लिंक करने का काम करता है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लिंक सिस्टम एंड एसोसिएशन। इसमें बहुत सारे और भी टेक्निक्स डेवलप हो चुकी हैं जो कि मैं धीरे धीरे अब आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये होता है बेसिक एसोसिएशन लिंक सिस्टम, जिसके हिसाब से आपका दिमाग इस तरीके से काम करता है, वो इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है, ठीक है। एक लास्ट टॉपिक मैं बता देता हूँ इस सेशन का, और वो है दैट इज नथिंग बट आपका रिवीजन, ठीक है। Let me do in this way, ठीक है, रिवीजन। तो होता क्या है कि जब भी हम रिवीजन कर रहे होते हैं तो सबसे पहले हमने क्या करा, हमने अपना स्टडी कर लिया, उसके बाद में हमने विविड Visualization कर लिया, ठीक है, Visualization एंड विविड Visualization करने के बाद में हमने जो है वो नोट्स बना लिया। और जब भी नोट्स बनाते हैं हम उसमें वाइटल की रखते हैं, ठीक है, वाइटल की। फॉर एग्जांपल अगर एक प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट है like it's like you can say that encapsulation, right, तो अगर इनकैप्सुलेशन पढ़ रहे हैं तो विविड Visualization के अंदर ही हम उसमें कुछ ऐसा डालने की कोशिश करेंगे कि वो आपका वाइटल की बन जाए। फॉर एग्जांपल इनकैप्सुलेशन, तो वाइटल की हम क्या बना सकते हैं, आप इसको ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि आपके पास में एक कैप्सूल है, ठीक है। एंड उस कैप्सूल में आपने जो है यू कैन से दैट बहुत सारे like method, right, and you can say that like variable और डेटा टाइप्स, राइट, आपने उसमें स्टोर करके रख दिया। तो ये एक्चुअल में वाइटल की हो जाते हैं, जो कि मैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे, ओके, क्योंकि सारी चीज़ें हम इस वन लेक्चर में मैं नहीं दे सकता हूँ। तो हम बात कर रहे थे एक्चुअल में रिवीजन का। तो कोशिश किया जाना चाहिए जब भी आप कोई चीज़ पढ़ाई कर रहे हैं जो, और उसके बाद में आपने अच्छे से उसको विजुअलाइज कर रखा है, नोट्स भी बना रखा है, तो कोशिश करिए कि जो पहला जो पहला आपका रिवीजन होना चाहिए वो एक दिन पर, ठीक है, वन डे। जब भी आप सोने जाएं उसी समय आप विजुअलाइज करने की कोशिश करें कि मैंने क्या क्या पढ़ा है बिना किताब कॉपी को देखे हुए। उसके बाद में दूसरा रिवीजन होना चाहिए आपका वन वीक के बाद में, वन वीक, ठीक है। तो आप इसमें आप इस ऐसे इंक्लूड कर सकते हो, for example let suppose like Saturday and Sunday, ये दो दिन जो है वो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो। सैटरडे संडे को आप रिवीजन के लिए रखो। उसके बाद में एक होता है आपका वन मंथ के बाद में, राइट, वन मंथ के बाद में फिर आपको रिवीजन करना चाहिए। तो जब ये आप one day one week one month का जब आप रिवीजन साइकिल फॉलो करते हो तो आपका जो ब्रेन है, जो आपका ब्रेन है वो ये सोचता है कि ये इन्फॉर्मेशन जो है वो इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। अब what is the difference between a memorization and this visualization power, right. इसको नए पेज से बना लेते हैं अपन। सो हेयर, तो मान के चलो कि अब हम एक्चुअल में विजुअलाइजेशन करने की ज़रूरत ही क्यों है या फिर memorization. So what is the difference between the visualization and the memorization. तो जब भी हम ऑलवेज रिमेंबर दैट, जब भी अगर किसी भी कॉन्सेप्ट को, किसी भी स्टडी कॉन्सेप्ट को अगर हमें अच्छे तरीके से समझना है तो कोशिश करिए कि उसमें आपकी दिमाग में पिक्चर बनने चाहिए, विजुअलाइज, राइट, विजुअलाइज होना चाहिए। जितना स्ट्रॉन्ग अगर आपका पिक्चर अगर आपके दिमाग में होगा उसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग ऑटोमेटिक जो है वो अंडरस्टैंडिंग ऑटोमेटिक जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। कहने का मतलब ये है, जो भी आप स्टडी कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ाई कर रहे हैं, कोशिश करिए उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से विजुअलाइजेशन करने की। जितना ज़्यादा पिक्चर स्ट्रॉन्ग बनेगा उतनी ज़्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग उसमें होगी, और जब अंडरस्टैंडिंग होगी तो इसी विजुअलाइजेशन तरीके से आपका ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी में, राइट, लॉन्ग टर्म मेमोरी में पास हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यानी कि पूरा ओवरऑल जो है वो दिमाग के लेवल पे ही सारी गेम चले चली जाती है, that is nothing but visualization. उसके बाद हम बात कर रहे थे मेमोराइजेशन के बारे में, ठीक है। अब मान के चलो कि कोई आपने आप स्टडी करा, ठीक है, बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो रट्टा रट्टा, ठीक है, रट्टा लगाने लगते हैं। तो रट्टा लगाने में क्या होता है कि आप एक्चुअल में रिपीटिशन कर रहे हो, रिपीटिशन, रिपीटिशन, ठीक है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो रट्टा लगाते हैं, रिपीटेशन करते हैं, लेकिन अगर आप इस रिपीटेशन को ब्रेक डाउन करके देखोगे साइंटिफिक वे में, तो जितनी बार हम रिपीटेशन करते हैं वो उतनी समय में एक्चुअल में हम अपने दिमाग में पिक्चर को ही स्ट्रॉन्ग कर रहे होते हैं। और रिपीटेशन जब हम बार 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 रिपीटेशन करते हैं तो वो चीज़ हमें याद हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो हम पिक्चर को डायरेक्ट जो है वो अगेन एंड अगेन हिट कर रहे हैं। तो जब हम उसी पिक्चर को अगेन एंड अगेन सोच रहे हैं तो ये एक्चुअल में हमारे दिमाग में मेमोरी का फॉर्मेशन कर देता है। बिकॉज हमारे दिमाग में जो मेमोरी होता है it is nothing but a collection of the picture, images and GIF and sound, smell something. Okay, तो जब भी हम स्टडी कर रहे होते हैं उस समय रट्टा लगा रहे होते हैं, रिपीटेशन कर रहे होते हैं, वही सारी चीज़ें आपके पिक्चर के फॉर्म में हमारे दिमाग में आ जाती है। लेकिन अगर आप कॉस्ट देखोगे, ठीक है ना, कॉस्ट इन दोनों में, इन दोनों तरीकों में क्या अंतर है, तो अगर आप पहले वाले मेथड से स्टडी कर रहे हो, विजुअलाइजेशन कर रहे हो, जैसे मैंने ऊपर बताया उस तरीके से फॉलो कर रहे हो, तो इसमें आपको पढ़ाई करते हुए मज़ा भी आएगा, इंटरेस्ट भी आएगा, फोकस भी आएगा और आपके दिमाग में पिक्चर भी स्ट्रांग बनेगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग भी अच्छी होगी और आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो सेव हो जाएगा। और अगर आप स्टडी करके रट्टू तोता बनना चाहते हो, रिपीटेशन करोगे, पिक्चर तो दिमाग में बन जाएगा, लेकिन उस समय अंडरस्टैंडिंग जो है वो आपकी नहीं रह पाएगी। तो दिमाग में वो तो इमेज है, और ऐसा देखा गया है कि रिपीटेशन जो करते हैं, आपको मान के चलो कि कोई चीज़ याद करना है, आप उसको 10 से या फिर, अ, 10 टू 20 टाइम्स आप उसको पढ़ाई, अ, रट्टा मारते हो। रट्टा टाइम में जो टाइम ड्यूरेशन होता है, जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो आपका हाई मतलब ज़्यादा लगता है, और कब भूल जाओ इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राइट, सॉरी, कब भूल जाओ हम कभी नहीं जानते, ठीक है। तो रट्टा मारने वाले विद्यार्थियों में ज़्यादा देखा गया है कि पिक्चर तो उनके दिमाग में अच्छी हो जाती है लेकिन अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं हो पाती, तो रट्टू तोता ही हम बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप पहले वाले तरीके से पढ़ाई करते हो तो आपकी विजुअलाइजेशन भी सही होगी, पिक्चर भी सही बनेगा, अंडरस्टैंडिंग भी, और लॉन्ग टर्म मेमोरी में आपका वो सेव भी हो जाएगा। और इस लॉन्ग टर्म मेमोरी को सस्टेन करने के लिए, एक्चुअल में इस लॉन्ग टर्म मेमोरी को सस्टेन करने के लिए हमारे पास में है रिवीजन। अब रिवीजन के बारे में अब किसी अगले दिन हम बात करेंगे। ओके, एट दिस नोट पढ़ाई करना चालू करिए, ठीक है, आपके हाथ में ही आपका पढ़ाई है, and you are the person who actually, uh, who can do something better. Okay, you are the person, person, you are the responsible. Okay, at this note, thank you so much.